HIV pep medicine in Hindi में बात करेंगे इस वीडियो में pep medicine का मतलब क्या होता है और किन लोगों को ये लेने चाहिए। यदि आपका बिना कॉन्डोम किसी अनजान व्यक्ति के साथ, वह चाहे सेक्स वर्कर हो या तो मसाज पार्लर्स में किसी लड़के के साथ आपने बिना कॉन्डोम सेक्स किया है और बाद में आपको ये डर है कि कहीं आपको HIV ना हो जाए और आप HIV से बचने के लिए किसी दवाई का इस्तेमाल करना चाहते हो तो जो दवाई का इस्तेमाल होता है उसको कहते हैं pep medicine, यानी कि post exposure prophylaxis मेडिसिन। तो ये pep medicine क्या है कि ये मेडिसिन आपको बहत्तर घंटे के अंदर चालू करना होता है और एक कुल मिलाकर 28 दिन तक लेना होता है। तो इस दवाई से जो आपको HIV होने की जो संभावना होगी वो 90 से लेकर 99 परसेंट तक कम हो जाएगी। pep medicine क्या होता है, बार बार लोग मुझे पूछते हैं, तो याद रखिए ये मेडिसिन सिर्फ और सिर्फ बहत्तर घंटे के अंदर ही चालू कर सकते हैं, बहत्तर घंटे के बाद इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ये मेडिसिन आप एक बार चालू करते हो तो उसकी पूरी इफेक्ट के लिए आपको 28 दिन उसको ख़त्म करना है, 28 दिन में आपको लेना है, हर रोज़ रेगुलर टाइम पे ही लेना है। जो भी टाइम आप फिक्स करो, वो चाहे सुबह हो, दोपहर हो, शाम का हो, जिस टाइम पे आप दवाई चालू करते हो उसी टाइम पे आपको अगले 28 दिन तक खाते रहना है। अक्सर लोग पूछते हैं HIV pep medicine का नाम क्या है और pep medicine के लिस्ट में कौन-कौन सी दवाई शामिल होती है। इसके अंदर एक गोली होती है और एक गोली के अंदर तीन किस्म की दवाएं होती है, जो होता है टीनोफोविर तीन सौ एम जी, लैमिवुडिन तीन सौ एम जी और डोल्टोग्राविर पचास एम जी होता है। और एक ही गोली आपको हर रोज़ खाना होता है अगले अट्ठाईस दिन तक। यही दवाई विभिन्न छः से सात कंपनियों से मिलती है। जो कंपनी अलग है उस हिसाब से उसका ब्रांड नेम भी अलग हो सकता है। जो कॉमनली अवेलेबल मेडिसिन है, जो ब्रांड नेम है, वो इस तरह से है। वायरोपिल मेडिसिन एमक्योर कंपनी से, सिपानेक मेडिसिन सिप्ला कंपनी से, एक्रिप्टिका मेडिसिन माइलान कंपनी से, जापावेर एल टी आपको नेटको कंपनी से, ट्रिलावेर डी लॉरस लैब से और डेल्टा मेडिसिन अरविंदो मेडिसिन से मिलती है।
ये pep medicine है, PEP medicine जो है उसका प्राइस कितनी होती है? तो इसकी एमआरपी प्राइस में बताओ तो करीबन चार हज़ार रुपये के आसपास हो, होती है। उसकी रेंज की बात करूँ तो तीन हज़ार आठ सौ से लेकर चार हज़ार दो सौ तक उसकी एमआरपी कीमत होती है। और अक्सर हम इस मेडिसिन को डिस्काउंट कर कर, जिसमें साठ से सत्तर फीसदी डिस्काउंट, sixty to seventy percent discount कर कर हम लोगों को सत्रह सौ रुपये यानी कि वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ में देते हैं। और HIV का जो pep medicine है उसका डोज क्या होता है, तो मैंने आपको पहले ही बताया, आपको हर रोज़ की एक गोली लेना है, फिक्स टाइम पे लेना है और उसको लगातार अट्ठाईस दिन तक खाना है। एक बॉटल्स के अंदर तीस टैबलेट आती है, तो उसमें जो दो गोली बचेगी उसको आप छोड़ सकते हो, पूरी बॉटल की सभी दवाई को ख़त्म करने की आवश्यकता नहीं है। क्या pep medicine की साइड इफ़ेक्ट होती है या नहीं होती? तो याद रखिए, इस दुनिया में जितने भी किस्म की दवाई है उसकी साइड इफ़ेक्ट होती है, लेकिन आपको ये मेडिसिन सिर्फ अट्ठाईस दिन के लिए ही इस्तेमाल करना है। यह मेडिसिन HIV के pep medicine के रूप के अलावा जो लोग HIV Positive है उन लोगों में भी यही दवाई का इस्तेमाल होता है, तो वो लोग सालों तक खाते हैं तब भी बहुत कम लोगों को कोई साइड इफ़ेक्ट दिखती है। तो आपको तो सिर्फ अट्ठाईस दिन के लिए खाना है, तो आपको कोई बड़ी साइड इफेक्ट, कोई गंभीर साइड इफेक्ट होने की संभावना नहीं है। अक्सर जो लोग दवाई चालू करते हैं उनमें से कुछ लोगों को, यानी कि दस परसेंट लोगों को एसिडिटी, नोजिया यानी कि उल्टी जैसा लगना, उल्टी होना, गैस की तकलीफ होना ऐसा हो सकता है। लेकिन अक्सर ये तकलीफ दवाई के साथ साथ इंसान काफ़ी टेंशन में होता है तो उसके टेंशन के कारण भी ये दिख सकते हैं। तो याद रखिए, आपको साइड इफेक्ट के डर से PEP दवाई नहीं खाना, ऐसा नहीं करना है। आपको उस आधार पर तय करना है कि क्या आपको सच में रिस्क है या नहीं है। यदि रिस्क है तो साइड इफेक्ट की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपको pep medicine, PEP medicine अवश्य लेना चाहिए, क्योंकि ये आपको नब्बे से लेकर निन्यानवे परसेंट तक HIV के सामने अतिरिक्त सुरक्षा देती है। एक चेतावनी, एक्सपोजर से तीन दिन के भीतर PEP यानी कि post exposure prophylaxis मेडिसिन का इस्तेमाल से HIV होने से हम उसको रोक सकते हैं, लेकिन एक्सपोजर से तीन दिन के बाद किसी भी किस्म की दवाई, आयुर्वेदिक हो, एलोपैथी हो, एआरटी मेडिसिन हो, होम्योपैथिक मेडिसिन हो, जीन थेरापी हो या अन्य किसी किस्म की मेडिसिन या हर्बल दवाई हो, उससे HIV को नहीं रोका जा सकता। और HIV window period treatment, HIV window period medicine और विंडो पीरियड Treatment, ऐसा कोई शब्द दुनिया की किसी भी किस्म की किताब में नहीं है, किसी किस्म की गाइडलाइन में भी नहीं है। तो इस किस्म का किसी दवाई का प्रयोग ना करें और अपने आप को स्वास्थ्य और पैसे के रूप में होने वाले नुकसान से बचें। हमारा मिशन है HIV Exposure से जुड़ा हुआ आपका डर और दर्द को दूर करना, और हमारा विजन है HIV के बारे में आसान भाषा में आपको सच्ची और सही जानकारी देना। मैं HIV AIDS Specialist Doctor Ketan Ranpariya पिछले सत्रह सालों में बारह हजार से भी अधिक पेशेंट का कंसल्टेशन कर चुका हूँ। यह चैनल HIV के एक्सपर्ट डॉक्टर द्वारा संचालित है और यहाँ पर जानकारी विज्ञान के आधार पर दी जाती है, लेकिन याद रखिए, समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। कभी भी किसी भी किस्म की जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले HIV AIDS Specialist Doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। HIV के सिम्टम्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए लेफ्ट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें और HIV के टेस्टिंग के बारे में अधिक जानकारी के लिए राइट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें। Thank you.